प्राकृतिक गुणों से भरपूर haldi ki Sabji। ये देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है। तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ haldi ki Sabji। ये राजस्थान की फेमस सब्जी है जो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो यहाँ हमने ली है ये 300 ग्राम हल्दी और इसको अब हम छील लेंगे। इस तरह से हमें हल्दी का पूरा छिलका निकाल लेना है, क्योंकि छिलका अगर रह जाता है तो इसका कलर देखने में थोड़ा ख़राब लगता है। तो हमें हल्दी को पूरा छील लेना है। और हल्दी छीलते वक्त आप हाथों में ग्लव्स पहन लें तो आपके हाथ पीले नहीं होंगे, नहीं तो इसका कलर हाथों में बहुत चढ़ जाता है। तो इस तरह से हमने हल्दी पूरी छील लेनी है। ये देखिए हमने हल्दी को इस तरह से पूरा छील लिया है, एक भी छिलका नहीं है इसमें। इस तरह से हमने हल्दी को छील लेना है। ये कच्ची हल्दी जो है ये हमें सिर्फ सर्दियों में ही मिलती है, तो इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। ये देखिए मेरे हाथों में कितना कलर आ गया है। तो आप जब भी इसको छीलें तो ग्लव्स पहन लें या पॉलीथिन लगा लें हाथों में। यहाँ हमने अब हल्दी को कद्दूकस कर लेना है। इस तरह से हम ये मीडियम साइज़ से कद्दूकस करेंगे इसको। अगर आप कद्दूकस नहीं करना चाहते तो बारीक बारीक काट लें इस कच्ची हल्दी को, तब भी आपकी सब्जी अच्छी बनेगी। यहाँ मैंने इस तरह से सारी हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। ये देखिए अब हम यहाँ लेंगे दो प्याज और लहसुन हरी मिर्च। यहाँ ये दो प्याज हमने चॉप कर लिया है, छः सात कलियाँ लहसुन की हैं, दो हरी मिर्च चॉप कर ली हैं। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर दें। और ये है छोटी कटोरी मटर और काजू। आप किशमिश भी डाल सकते हैं, किशमिश हमारे यहाँ कोई पसंद नहीं करता सब्जी में, तो मैं यहाँ काजू ले रही हूँ। और ये है घी। हम हल्दी को घी में बनाएंगे क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, तो यहाँ हल्दी का यूज करेंगे। ये तेज़पत्ता डाल दिया है और अब हम डालेंगे इसमें प्याज। इसको हम यहाँ इसको भूनेंगे प्याज को, और गैस फ्लेम हमें मीडियम लो रखना है, ज़्यादा तेज़ आंच पर हम इसको नहीं भूनेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। लहसुन की कलियां डाल दी हैं जो चॉप किया है हमने लहसुन। अब इसको भूनेंगे और इसको बराबर चलाते हुए ये देखिए कलर चेंज हो रहा है, क्योंकि घी है तो ये प्याज बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो रहा है। ये देखिए इस तरह से हमने प्याज भून लिया है। अब हम डालेंगे ये हरी मिर्ची।
ये देखिए, इस तरह से हमें भून लेना है। प्याज भून चुका है। अब हम डालेंगे ये हल्दी। हल्दी को भी हम हम इसी तरह बराबर भूनेंगे घी में। यहाँ हमें इसमें पानी का यूज नहीं करना है बिल्कुल भी। आप घी में ही बनाएं। राजस्थान में जो हलवाई लोग बनाते हैं तो वो घी में ही बनाते हैं। जितनी हल्दी होगी उसी हिसाब से वो घी लेते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। सबसे पहले दोस्तों मैंने वहाँ राजस्थान में ही खाई थी ये सब्ज़ी और बहुत टेस्टी लगती है। मुझे तो इस सब्ज़ी का बहुत इंतज़ार रहता है। ये देखिए, यहाँ मैंने लिया है दही और एक चम्मच यहाँ हमने, आप अपने अनुसार कश्मीरी मिर्च डाल सकते हैं और एक चम्मच हमने लिया है यहाँ धनिया पाउडर और इसको मिक्स कर लें। मिर्ची आप तीखा जैसा खाते हैं उस हिसाब से ही डालें और हमें कुछ नहीं इसमें डालना है। और इस दही को हम अच्छे से फेंट लेंगे, मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, हल्दी को हमने बिल्कुल सिम फ्लेम पर छोड़ दिया था। ये देखिए, भुन रही है हल्दी और इसे बराबर चलाते रहना है क्योंकि ये चिपकने लगती है कढ़ाई में जल्दी। और अब हम डाल दिए हैं यहाँ पर मटर। इस तरह से हम यहाँ मटर को भी भून लेंगे जिससे मटर भी हमारी पक जाए। ये देखिए, इस तरह से हमने बराबर चलाते रहना है हल्दी को। और जो ये हमने पेस्ट बनाया था दही वा दही का मसाले का, तो इसे भी हम अब डाल देंगे। ये देखिए, नमक अभी हमें नहीं डालना है, नमक हम डालेंगे बाद में। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, दही डालने से इसका जो तासीर है, जो बैलेंस रहती है। और जोधपुर में, राजस्थान में तो बिना दही के तो सब्ज़ी बनती ही नहीं है। ज़्यादातर सब्जियों में दही पड़ता है। आमचूर पाउडर भी आप डाल सकते हैं इसमें। ये देखिए, अब हमने डाल दिया है नमक, क्योंकि हल्दी पक चुकी थी, अच्छे से दही भी पक चुका था। तो अब हमने डाल दिया है इसमें नमक और अच्छे से करेंगे मिक्स इस सब्ज़ी को। ये देखिए, इस तरह से हमने सब्ज़ी को बराबर चलाते हुए पकाना है। अब अब इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं। ये देखिए, घी जो है रिलीज हो रहा है सब्ज़ी से। इस तरह से हमने पका लेना है बराबर चलाते हुए। ये देखिए, हल्दी थोड़ी सी चिपक रही है और इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। अब हम डाल देंगे इसमें ये जो काजू हमने रखे थे डालने के लिए, ये काजू डाल देना है और इसे मिक्स करेंगे और इसे पाँच छः मिनट के लिए हम और पकाएंगे। ये देखिए, अब हम एक बार चेक कर लेते हैं, मटर देखते हैं पकी है या नहीं। मटर हमारी पक चुकी है और सब्ज़ी भी अब हमारी रेडी है। ये देखिए, इस तरह से हमने haldi ki sabji बना लेनी है। कर ली है हमने सर्विंग इसकी। तो ये देखिए कितनी अच्छी सब्जी बनी है। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, बाजरे की रोटी, किसी के भी साथ एंजॉय करें, खाएं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे आप पंद्रह दिन तक स्टोर कर रख सकते हैं फ्रिज में। इसमें आप पनीर भी मिक्स कर सकते हैं, पनीर के क्यूब्स काट के। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए दोस्तों तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर ज़रूर करें दोस्तों। बाय।